Hello everyone, a very good morning to all of you. और आज के सेशन में हम देखेंगे 17 अक्टूबर 2024 से जुड़े आपके इंपॉर्टेंट Current Affairs की क्वेश्चंस। डेली बेसिस पे फ्रेंड्स हम 12 क्वेश्चंस को कवर करते हैं विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स। इसके अलावा मैं आपको उस क्वेश्चन की जिस प्रकार की टाइप रहती है उससे रिलेटेड पिछले जो क्वेश्चंस रहते हैं Current Affairs के उनका एक बार रिवीजन करवाती हूँ। बाकी भी हमारी वीडियो में हम जो है काफ़ी स्टैटिक पार्ट कवर करते हैं, तो हमारी वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी सभी अपकमिंग एग्जाम में। इस वीडियो में आपको केवल Current Affairs ही नहीं पढ़ाऊंगी, इसके अलावा मैं आपको पिछले उससे जुड़े क्वेश्चन से जुड़े जो Current Affairs के क्वेश्चंस रहेंगे उस टाइप से रिलेटेड उनका रिवीजन भी करवाऊंगी और काफ़ी ज़्यादा स्टैटिक पार्ट को भी कवर करेंगे हम। तो वीडियो आपने जो है शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट देखना है। एंड में मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लेती हूँ जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। वीडियो हमारी सुबह मॉर्निंग में आ जाती है पाँच बजे, ठीक पाँच बजे जो है आपको क्लास मिल जाती है डेली सीए की। फ्रेंड्स हमारे सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको हमारी ई बुक्स बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट करिए W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ पे आपको लास्ट नाइन मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ, जीके जीएस की पेड पीडीएफ जो कि पार्ट वन है जिसमें टॉप थाउजेंड क्वेश्चंस है। इसके अलावा अगर आपको separately monthly wise current affairs की बुक्स चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएंगी हमारी वेबसाइट पर, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में। वीडियो के जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में लिंक रहता है, इजीली आप हमारी वेबसाइट पे वहाँ से विजिट कर सकते हैं और इन ई बुक्स को बाई कर सकते हैं। फ्री पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पे जुड़िए, Current Affairs By Ravi नाम से है, और मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, रवि स्टडी जीके के नाम से है। बाकी मैं आपको डिटेल में जो है इस वीडियो के एंड में बताऊंगी कि आप कैसे कैसे हमारी फ्री पीडीएफ और मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आते हैं हमारे सेशन की तरफ, जिसमें कि सबसे पहले हम करेंगे अपना पिछले डे का रिवीजन जो हमने 16 अक्टूबर को मैंने आपको Current Affairs पढ़ाया था। अब हम उनका जो है एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो भारतीय तटरक्षक बल के जो छब्बीसवें महानिदेशक बन गए हैं वो बन गए हैं परमेश शिवमणि, राकेश पाल की इन्होंने जगह ली है। भारत ने किस देश से अपने उच्चायुक्त और अन्य राजनयिकों को वापस बुला लिया है? राइट आंसर is Canada से। कौन सा देश आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2025 की मेजबानी करेगा? भारत। भारतीय संविधान की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर किस दिन को जो है संविधान महिमा अभियान के रूप में मनाया जाएगा? राइट आंसर है 26 नवंबर 2024 को। जिनेवा में आयोजित वन फोर्टी नाइन्थ अंतर संसदीय संघ असेंबली में भारतीय संसदीय प्रति, प्रतिनिधिमंडल का जो नेतृत्व है फ्रेंड्स ये करा गया ओम बिरला द्वारा, जो कि लोकसभा अध्यक्ष हैं। भारतीय नौसेना में शामिल दूसरा सबसे बड़ा स्वदेशी सर्वे पोत बन गया है आईएनएस निर्देशक, और पहला स्वदेशी सर्वे पोत था आईएनएस संधायक। पृथ्वी के वायुमंडल में पुनः प्रवेश करने वाला रिकॉर्ड 104 उपग्रहों को प्रक्षेपित करने वाला रॉकेट कौन सा है? Right answer is PSLV C thirty seven.
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में देश का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय स्थापित होगा? तो उत्तर प्रदेश के जो है फ्रेंड्स काशी वाराणसी में देश का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय स्थापित होगा। सत्ताईसवीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 की पदक तालिका में जो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला जोड़ी रही वो रही अहिका मुखर्जी और सुतीर्था मुखर्जी की। चीन के शहर वुहान में आयोजित W T A Wuhan one thousand एकल का खिताब जीता है आर्यना सबालंका ने और उपविजेता रही है जेंग किनवे। दो से तेरह अक्टूबर 2024 तक चीनी शहर शंघाई में आयोजित ATP Shanghai masters 1000 का एकल टाइटल किसने जीता? जैनिक सिनर ने। और नोवाक जोकोविच जो है फ्रेंड्स वो इसमें रनर अप रहे। नेक्स्ट है, स्तन कैंसर जागरूकता दिवस 2024 में कब मनाया गया? राइट आंसर इस तेरह अक्टूबर को और थीम था इस बार का कोई भी स्तन कैंसर का सामना अकेले नहीं करे। तो ये आपका पिछले डे का रिवीजन हो गया। अब आते हैं हमारे आज के इंपॉर्टेंट सेशन की तरफ, जिसमें कि काफ़ी सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाए हैं। तो कंप्लीट वीडियो आपको ज़रूर देखना है और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं सेशन को। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जो पहले मुख्यमंत्री बन गए वो कौन बन गए? Right answer option number A रहेगा आपका उमर अब्दुल्ला। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला जो है फ्रेंड्स, इन्होंने 16 अक्टूबर 2024 को श्रीनगर में एक शपथ ग्रहण समारोह के दौरान जम्मू कश्मीर के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। सुरेंद्र कुमार चौधरी को उप मुख्यमंत्री बनाया गया है फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर का। और श्रीनगर के Sher e Kashmir international convention centre में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जो है इन्होंने इन्हें मंत्रिपरिषद के साथ शपथ दिलाई। फ्रेंड्स अब मैं आपको जम्मू कश्मीर जो कि हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है इससे जुड़े कुछ स्टैटिक पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ। तो अगर बात करें इसकी कैपिटल की तो इसकी दो कैपिटल्स हैं। ग्रीष्मकालीन कैपिटल है श्रीनगर और शीतकालीन कैपिटल है जम्मू। मैप देख सकते हैं आप, यहाँ पे साइड में मैप लगा हुआ है जम्मू कश्मीर का, ठीक है। स्थापना इसकी जहाँ फिर आप बोल सकते हैं पुनर्गठन इसका कब हुआ था, तो ये हुआ था 31 अक्टूबर 2019 को। यहाँ के कुछ प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान आपको बता दूं तो यहाँ पे किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, काजीनाग राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान। राजकीय पशु क्या है जम्मू कश्मीर का? हंगुल। राजकीय पक्षी क्या है? काली गर्दन वाले क्रेन। राजकीय वृक्ष की बात करें तो वो है चिन्नार का वृक्ष। राजकीय फूल है कमल। पड़ोसी राज्य जो जहाँ फिर आप बोल सकते हैं केंद्र शासित प्रदेश जो इसके पड़ोस में आते हैं जम्मू कश्मीर में, उनमें कौन कौन है? तो उनमें है हिमाचल प्रदेश, पंजाब और लद्दाख। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका लद्दाख है इसका पड़ोसी राज्य। उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे ये पंजाब है, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, ठीक है।
तो लोक नृत्य यहाँ के जो फेमस है उनमें है धमल नृत्य, रऊफ नृत्य, कुर नृत्य, हिकत नृत्य। त्यौहार जो महोत्सव जो कि सेलिब्रेट किए जाते हैं फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में, उनमें है हेरत महोत्सव, नवरेह त्यौहार, मेला खीर भवानी उत्सव, लेवेंडर महोत्सव। वहीं फ्रेंड्स जम्मू और कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1957 को। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन में मैंने आपको करवाया कि ये जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री बन चुके हैं उमर अब्दुल्ला। तो अब हम क्वेश्चन की हमारी जिस प्रकार की टाइप है मुख्यमंत्री से रिलेटेड, उस टाइप के हमारे पिछले क्वेश्चंस का रिवीजन कर लेते हैं। तो इसमें मैं आपको कुछ प्रमुख राज्यों के मुख्यमंत्री के नाम रिवाइज करवाऊंगी। तो दिल्ली की नई मुख्यमंत्री बन गई हैं आतिशी मार्लेना। ओडिशा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? मोहन चरण माझी। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? भजन लाल शर्मा। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? भगवंत मान। बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री बने हैं नीतीश कुमार। हरियाणा के मुख्यमंत्री बने हैं नायब सिंह सैनी। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू। गोवा के करंट मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं रेवंत रेड्डी और केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन। सेशन को आगे बढ़ाते हुए आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा ने किस ग्रह के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की जो है वो खोज के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया? तो हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, बृहस्पति पे। आइए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर करें। तो नासा ने जो है फ्रेंड्स बृहस्पति के चंद्रमा पर जीवन की खोज करने के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया है। इसे नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से space X Falcon heavy rocket से लॉन्च किया गया। ठीक है, ये रॉकेट का नाम आपने ध्यान में रखना है। नासा के अंतरिक्ष यान को बृहस्पति की यूरोप चंद्रमा की बर्फीली सतह और उसके नीचे जो है मौजूद उपसतह महासागर का अध्ययन करने के लिए फ्रेंड्स डिज़ाइन किया गया है। यूरोपा क्लिपर जो है ये सीधे जीवन की खोज नहीं करेगा, लेकिन ये जांच करेगा कि यूरोपा का वातावरण इसका समर्थन कर सकता है या फिर नहीं। इसी के साथ इसके निष्कर्ष जीवन का पता लगाने के उद्देश्य से भविष्य के मिशनों का मार्ग प्रशस्त भी ये करेगा। यूरोपा क्लिपर जो है ये नासा द्वारा ग्रहों की खोज के लिए बनाया गया एक सबसे बड़ा अंतरिक्ष यान है। तो फ्रेंड्स नासा द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा। आइए नासा के बारे में जानते हैं। तो नासा जो है ये आपके अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जिसकी स्थापना की बात करें तो ये की गई थी 29 जुलाई 1958 को। मुख्यालय कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। करंट जो अध्यक्ष है नासा के, उनका नाम है बिल नेल्सन। फ्रेंड्स अभी देखिए हमारे क्वेश्चन में हमने जाना कि चंद्रमा यूरोपा पर जो है जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि किस ग्रह के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर जो है ये लॉन्च हुआ है नासा द्वारा। तो ये बृहस्पति ग्रह के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की खोज के लिए लॉन्च किया गया है। अब हम जानते हैं बृहस्पति ग्रह के बारे में। तो फ्रेंड्स ये आपका सौरमंडल है, आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है।
ठीक है, सौरमंडल में हमारे जो है टोटल हैं आठ ग्रह। और अगर हम वही बात करें बृहस्पति की तो इसे जुपिटर कहा जाता है इंग्लिश में, ये है बृहस्पति, ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। बृहस्पति जो है फ्रेंड्स ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। आप देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा जो है आपको यही दिखेगा। और मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करने वाला जो खगोलीय पिंड है उसे कहा जाता है क्षुद्र ग्रह, ठीक है, एस्टेरॉयड जिसे हम कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें कि सौरमंडल का जो फ्रेंड्स सबसे भारी ग्रह कौन है तो वो आपका है जुपिटर यानी कि बृहस्पति। और सौरमंडल का जो सबसे बड़ा उपग्रह है गैनीमेड है वो किस ग्रह का है तो वो भी बृहस्पति का ही है। अगर सूर्य और बृहस्पति ग्रह के बीच हम दूरी की बात करें तो फ्रेंड्स सूर्य यहाँ पे आपका सूर्य और बृहस्पति के बीच जो दूरी है ये आपकी कितनी है तो यहाँ पे लिख रही हूँ, ये है आपकी 778.5 मिलियन किलोमीटर्स, ठीक है। ये सूर्य और बृहस्पति के बीच की जो है वो दूरी है। आठ ग्रहों के बीच सूर्य से जो बृहस्पति की स्थिति है फ्रेंड्स वो है पांचवी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पांचवा ग्रह है, देखिए एक दो तीन चार और फिर पाँच, ठीक है। इससे पहले आते हैं मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स, फिर आता है आपका जुपिटर। और फ्रेंड्स सौरमंडल का सबसे भारी ग्रह ये मैंने आपको बता दिया। बृहस्पति जो है फ्रेंड्स इस पर जो है किसी वस्तु का भार पृथ्वी की अपेक्षा कितना गुना होता है तो इस पे जो है किसी वस्तु का भार पृथ्वी की अपेक्षा 2.53 गुना होता है। और धुरी पर जो है एक चक्कर पूरा करने में सबसे कम जो समय लगता है फ्रेंड्स वो आपका जुपिटर को ही लगता है, ठीक है। तो ये आपको कुछ मैंने जुपिटर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स करवा दिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में जो सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार है फ्रेंड्स वो किसने जीता? Option number B is the correct answer. Odisha ने जो है फ्रेंड्स पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में जो है सर्वश्रेष्ठ राज्य का अवार्ड जीता है। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें तो पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 के विजेताओं की जो है नाम की घोषणा केंद्रीय जल शक्ति मंत्री चंद्रकांत रघुनाथ पाटिल जी ने चौदह अक्टूबर 2024 को नई दिल्ली में की, जिसमें कि ओडिशा जो है फ्रेंड्स ये पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का इसे पुरस्कार मिला। विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कारों के विजेताओं को जो है 22 अक्टूबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजित एक समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा अवार्ड प्रदान किए जाएंगे। राष्ट्रीय जल पुरस्कार की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये की गई थी केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा और जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प विभाग द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। ये पुरस्कार जो है ये किस महत्व से जो है, जहाँ फिर आप बोल सकते हैं किस उपलक्ष्य से लोगों में दिया जाता है, तो ये पानी के महत्व के बारे में उनमें जागरूकता को पैदा करने के लिए, सर्वोत्तम जल उपयोग प्रथाओं को अपनाने के लिए प्रेरित करने के लिए जो है ये प्रदान किए जाते हैं।
वहीं अगर हम बात करें पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार विजेताओं की, तो 2023 में सर्वोत्तम जो राज्य श्रेणी में रहा वो रहा था उड़ीसा, नंबर टू पे उत्तर प्रदेश, नंबर थ्री पे पुडुचेरी और गुजरात। सर्वोत्तम जिला जो रहा फ्रेंड्स उसमें नंबर वन पे रहा दक्षिण क्षेत्र में आंध्र प्रदेश का विशाखापत्तनम, सेकंड पे रहा उत्तर पूर्व क्षेत्र का त्रिपुरा का धलाई जिला, उत्तरी क्षेत्र में जो है वो रहा जम्मू कश्मीर का गांदरबल और उत्तर प्रदेश का बांदा। पश्चिमी क्षेत्र में मध्य प्रदेश का इंदौर रहा इसमें सर्वोत्तम जिला और पूर्वी क्षेत्र में ओडिशा का बोलांगीर जो है वो सर्वोत्तम जिला बना। नेक्स्ट आपका विश्व खाद्य दिवस 2024 में कब सेलिब्रेट करा गया? Right answer option number C रहेगा, 16 अक्टूबर को मनाया गया फ्रेंड्स वर्ल्ड फूड डे। तो 16 अक्टूबर को दुनिया भर में विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। विश्व खाद्य दिवस जो है ये अच्छे भोजन और पोषण के महत्व के बारे में जागरूकता को बढ़ाने के लिए सेलिब्रेट होता है। और 1979 में जो है खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा इस दिन की स्थापना हुई थी और ये 1945 में संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना के उपलक्ष्य में ही मनाया जाता है। 2024 की फ्रेंड्स विश्व खाद्य दिवस की थीम रही बेहतर जीवन और बेहतर भविष्य के लिए खाद्य पदार्थों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रयान थ्री की उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए आईएएफ विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? Right answer option number D है एस सोमनाथ, जो कि फ्रेंड्स करंट में इसरो के आपके अध्यक्ष हैं। इन्हें आईएएफ विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024 मिला है। आइए कुछ डिटेल में पॉइंट्स कवर करते हैं। तो 14 अक्टूबर 2024 को इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ जो है इन्हें चंद्रयान थ्री की उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ का प्रतिष्ठित विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार प्राप्त हुआ। इटली के मिलान में पचहत्तरवें अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री कांग्रेस के उद्घाटन समारोह के दौरान उन्हें यह अवार्ड मिला। 23 अगस्त 2023 जो है फ्रेंड्स, इस दिन चंद्रमा ने अपने दक्षिण ध्रुव के पास चंद्रयान थ्री की ऐतिहासिक लैंडिंग के साथ भारत ये उपलब्धि हासिल करने वाला पहला देश बन गया था और वे चंद्रमा चंद्र लैंडिंग में सक्षम देशों के एक विशिष्ट समूह में भी शामिल हो गया। फ्रेंड्स वहीं अगर हम बात करें मिशन चंद्रयान थ्री को कब लॉन्च किया गया था, तो ये आपको पता होना चाहिए, इसे लॉन्च करा गया था चौदह जुलाई 2023 को। कहाँ से? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा से। और चंद्रयान थ्री जो था ये आपका किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? एल वी एम थ्री, जिसकी फुल फॉर्म थी लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री। ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन की टाइप है अवार्ड्स एंड ऑनर से रिलेटेड। अब हम पिछले जो है आपके अवार्ड्स एंड ऑनर से जुड़े क्वेश्चनों क्वेश्चंस का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन करेंगे। तो फर्स्ट है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? जापान के हयाओ मियाजाकी को। सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2024 में जो सर्वश्रेष्ठ मूवी चुनी गई वो चुनी गई मलयालम मूवी अट्टम, और जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे ऋषभ शेट्टी इनकी मूवी कंतारा के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है दो जो एक्ट्रेस को, नाम है इनकी नित्या मेनन और मानसी पारेख। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 में मिला है जैनी अर्पण को इनकी पुस्तक कैरोस के लिए। एबल पुरस्कार 2024 का मिला मिशेल टेलाग्रैंड को, फ्रांस के हैं ये। फिजी देश का जो सर्वोच्च सम्मान था जिसका नाम है companion of the order of Fiji, इससे सम्मानित किया गया हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को। तिमोर लेस्ते के सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand collar of order of Timor Leste से सम्मानित किया गया हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को। किसे आईआईटी खड़गपुर ने मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित करा? Right answer is Sundar Pichai, जो कि करंट में गूगल के सीईओ हैं। रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of Saint Andrew the Apostle जो है फ्रेंड्स, इससे सम्मानित किया गया हमारे पीएम मोदी जी को। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा सर्वोच्च पुरस्कार ओलंपिक ऑर्डर जो है ये मिला अभिनव बिंद्रा को। वहीं फ्रांस के शीर्ष नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया रोशनी नादर मल्होत्रा को। 2024 का नेल्सन मंडेला अवार्ड मिला है फ्रेंड्स निम्हांस को, जिसका हिंदी में फुल फॉर्म है राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान। विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार चंद्रयान थ्री मिशन को मिला और तैंतीसवां सरस्वती सम्मान मिला प्रभा वर्मा को। किसके लिए मिला था? इनके क्या था, इनका उपन्यास था रौद्र सात्विकम। नेक्स्ट है हॉकी इंडिया लीग की नीलामी में जो सबसे महंगे खिलाड़ी रहे वो कौन रहे? Right answer option number C है हमारा Harmanpreet Singh. Hockey India league की नीलामी के पहले दिन भारतीय कप्तान हरमनप्रीत सिंह सबसे अधिक बिकने वाले खिलाड़ी रहे। उन्होंने जो है फ्रेंड्स सोरमा हॉकी क्लब ने जो है इन्हें 78 लाख रुपए में खरीदा है। वहीं अभिषेक दूसरे नंबर पर रहे महंगे खिलाड़ी, जिन्हें कि श्राची राड बंगाल टाइगर्स ने 72 लाख में खरीदा और हार्दिक सिंह को यूपी रुद्रास ने 70 लाख में खरीदा है। वहीं अगर बात करें हॉकी इंडिया लीग 2024-25 सीजन की, तो ये 28 दिसंबर से लेकर 1 फरवरी तक जो है आयोजित किया जाएगा, जिसमें कि 8 पुरुष और 6 महिला टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? Right answer option number B है रतन टाटा जी के नाम पे महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नया नाम होगा। तो फ्रेंड्स अक्टूबर 2024 में एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार द्वारा महाराष्ट्र राज्य कौशल विश्वविद्यालय का नाम बदलकर रतन टाटा महाराष्ट्र राज्य कौशल विश्वविद्यालय कर दिया है।
महाराष्ट्र सरकार ने पद्म विभूषण रतन टाटा के सम्मान में यूनिवर्सिटी का नाम बदला है। महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स को रोजगार के लिए स्किल डेवलपमेंट का कोर्स करवाया जाता है और सत्रह एकड़ में फैली हुई ये यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र के पनवेल में स्थित है। ये महाराष्ट्र की पहली स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी भी है। ठीक है, तो इसी का नाम जो है टाटा ट्रस्ट के पूर्व अध्यक्ष रतन टाटा जी के नाम पर रखा जाएगा, जिनका भी कि अभी हाल फिलहाल में ही निधन हुआ था। महाराष्ट्र की बात करें तो इसकी कैपिटल है मुंबई। यहाँ पे आपका महाराष्ट्र है इंडिया के मैप में, आप देख सकते हैं ये महाराष्ट्र का मैप है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। और यहाँ के कुछ प्रमुख नेशनल पार्क्स हैं संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान। फ्रेंड्स, हमने क्वेश्चन में देखा कि महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम जो है ये चेंज करके रतन टाटा जी के नाम पर रखा जाएगा। तो हमारे क्वेश्चन की टाइप हो जाती है बदले गए नाम से जुड़ी। तो अब मैं आपको बदले गए नाम से जुड़े हुए पिछले Current Affairs के क्वेश्चन का रिवीजन करवा देती हूँ। तो पोर्ट ब्लेयर का नया नाम हो गया है श्री विजयपुरम। राष्ट्रीय भवन के दरबार हॉल का नया नाम हो गया है गणतंत्र मंडप। राष्ट्रीय भवन के अशोक हॉल का नाम हो गया है अशोक मंडप। महाराष्ट्र सरकार ने अहमदनगर का नया नाम कर दिया है Ahilyanagar. Saurashtra cricket association stadium का नया नाम हो गया है Niranjan Shah stadium. Ayodhya railway station का नया नाम हो गया है अयोध्या धाम। आंध्र प्रदेश की नई कैपिटल हो गई है अमरावती। तेलंगाना की नई राजधानी है हैदराबाद। गुजरात का जो सिग्नेचर ब्रिज है फ्रेंड्स, इसका नया नाम कर दिया गया है सुदर्शन सेतु। उत्तराखंड का जो जोशीमठ नगर है इसका नया नाम हो गया है ज्योतिर्मठ। और उत्तराखंड के कोशिया कुटौली तहसील का नया नाम हो गया है कैंची धाम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेशन का, पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता जो है फ्रेंड्स की किस बैंक के नए एमडी और सीईओ बन चुके हैं? Right answer option number D रहेगा, बंधन बैंक के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं Partha Pratim Sen Gupta. Important facts cover करते हैं तो भारतीय रिजर्व बैंक ने पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता को तीन वर्ष की अवधि के लिए बंधन बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि एमडी और सीईओ के रूप में मंजूरी दी है। फ्रेंड्स, ये जो है ये चंद्रशेखर घोष की जगह लेंगे जिन्होंने कि 9 जुलाई 2024 को इस्तीफा दे दिया था। वहीं अगर बात करें बंधन बैंक की स्थापना की तो इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। मुख्यालय है कोलकाता में। टैगलाइन है इसकी आपका भला सबकी भलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सितंबर 2024 के लिए ICC player of the month जो है वो किसे चुना गया? तो राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का रहेगा option number A Kamindu Mendis और टैमी ब्यूमोंट जो है फ्रेंड्स, इन्हें ICC player of the month चुना गया। कौन से मंथ के लिए? सितंबर मंथ के लिए। तो आईसीसी पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ रहे कामिंडू मेंडिस जो कि श्रीलंका के प्लेयर हैं, इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। और आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ रही सितंबर मंथ की टैमी ब्यूमोंट जो कि इंग्लैंड की हैं, इन्हें भी आप देख सकते हैं इमेज के थ्रू। वहीं अगर हम बात करें आईसीसी की तो ICC stands for International Cricket Council. स्थापना इसकी 1909 में हुई थी, मुख्यालय है दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर जो है वो किसे बनाया गया?
Option number C is the correct answer, Rashmika Mandanna, जो कि अभिनेत्री हैं फ्रेंड्स, इन्हें भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अभिनेत्री रश्मिका मंदाना को भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया। भारत में साइबर अपराध से निपटने के लिए जो है फ्रेंड्स, ये केंद्रीय गृह मंत्रालय की एक पहल है और ये पहल गृह मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है, जिसका मुख्य उद्देश्य है देश में बढ़ते साइबर अपराधों के खतरों का मुकाबला करना। हमारी क्वेश्चन की टाइप है ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड। तो आइए अब पिछले आपके ब्रांड एम्बेसडर से जुड़े क्वेश्चंस का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो मोटो जीपी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं क्रिकेटर शिखर धवन। तंबाकू नियंत्रण का जो नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो बनाया गया है पीवी सिंधु को। Muthoot Pappachan group brand ambassador बन गए हैं शाहरुख खान। गुरुग्राम के शहर के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो बने हैं युजवेंद्र चहल। सिट्रोएन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं एम एस धोनी। स्पेस इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर बन गई है संजना सांगी। और नीरज चोपड़ा जो है ये एवरेडी, जो कि आपने बैटरीज के ऊपर लिखा देखा होगा एवरेडी, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। बीपीसीएल के स्पीड पेट्रोल के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो बने हैं नीरज चोपड़ा और इन्होंने जो है अभी पेरिस ओलंपिक में हमें सिल्वर मेडल जितवाया है। चेन्नई सुपर किंग्स के जो फ्रेंड्स ब्रांड एम्बेसडर है वो है कैटरीना कैफ। बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर है सौरव गांगुली। नेक्स्ट है घड़ी निर्माता राडो की ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी कौन? कैटरीना कैफ। लेस के ब्रांड एम्बेसडर है एम एस धोनी। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है मोहम्मद शमी। महिला फैशन ब्रांड डब्ल्यू की ब्रांड एम्बेसडर है अनुष्का शर्मा। स्वराज ट्रैक्टर्स के ब्रांड एम्बेसडर है एम एस धोनी। इन्फोसिस के ब्रांड एम्बेसडर है आ, महिला टेनिस चैंपियन है ये ईगा स्वीटेक। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए तीन ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त हुए थे, युवराज सिंह, शाहिद अफरीदी और उसैन बोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदह से अठारह अक्टूबर 2024 को पहली बार किस देश ने औषधि विनियामक प्राधिकरणों के उन्नीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की है? हमारा right answer option number B है, भारत ने। तो भारत जो है फ्रेंड्स ये चौदह से अठारह अक्टूबर 2024 तक नई दिल्ली में औषधि विनियामक प्राधिकरणों के उन्नीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा। भारत पहली बार इस आयोजन की मेजबानी कर रहा है। इसका उद्घाटन जो है ये केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जिनका नाम है जगत प्रकाश नड्डा, इनके द्वारा चौदह अक्टूबर 2024 को किया गया। इस बैठक का मुख्य उद्देश्य है डब्ल्यू एच ओ के सदस्य देशों के दवा नियामक अधिकारों अधिकारियों को एक साथ लाना तथा औषधि नियामक जानकारी को सुसंगत बनाने और उनके बीच सहयोग को बढ़ावा देने के तरीकों पर चर्चा करना। लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, किस देश में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को राजनीति विज्ञान में मानद डॉक्टरेट उपाधि से सम्मानित किया गया?
तो हमारा right answer option number B है अल्जीरिया में। अल्जीरिया के शहीद इहादा अब्दुल हाफिद वैज्ञानिक और तकनीकी विश्वविद्यालय ने एक समारोह में राष्ट्रपति मुर्मू जी को जो है फ्रेंड्स मानद डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की। फ्रेंड्स आपको ये भी पता होगा कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी जो है हमारी राष्ट्रपति, ये तेरह से लेकर उन्नीस अक्टूबर 2024 तक अफ्रीकी देशों के दौरे पे हैं, जिनमें अल्जीरिया, मॉरिटानिया और मलावी हैं। अब हम बात करते हैं अल्जीरिया की, क्योंकि अल्जीरिया द्वारा जो है इन्हें मानद डॉक्टरेट की उपाधि दी गई। तो इसकी कैपिटल है अल्जीरियस, मुद्रा है अल्जीरियाई दिनार, राष्ट्रपति हैं अब्दुल मजीद तेबोने। यहाँ पे अल्जीरिया को आप देख सकते हैं मैप के थ्रू। सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? फोर ऑप्शन आपके पास, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री कौन बन गए? फोर ऑप्शन आपके पास हैं, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। इसी के साथ आपको पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर के नए उप मुख्यमंत्री भी बनाए गए। क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में ही मैंने कवर करवाया, तो आपने मुझे जो है कमेंट सेक्शन में इसके जो उप मुख्यमंत्री बने हैं उनका नाम भी बताना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो यहीं पे कंप्लीट होती है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी बुक्स बाई करनी है तो W W dot Ravi books P D F dot com हमारी वेबसाइट है, यहाँ से आपको हमारी बुक्स मिल जाएंगी last nine month, last eight month, last seven month. इसके अलावा आपको जी के जी एस की बुक मिल जाएंगी, पार्ट वन है ये टॉप थाउजेंड क्वेश्चन का। इसके अलावा आपको अपकमिंग डेज में इसके नेक्स्ट पार्ट्स भी देखने को मिलेंगे। और अगर आपको Current Affairs की monthly wise e books buy करनी है तो वो भी आपको मिल जाएंगी हमारी इसी वेबसाइट के ऊपर। और हमारी ई बुक्स जो है ना ये आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में मिलती है, तो दोनों मीडियम्स के स्टूडेंट इसे बाई कर सकते हैं। अगर daily current affairs का फ्री पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे जुड़िए हमारे साथ, Current Affairs By Ravi नाम से है। डेली बेसिस पे आपको फ्री पीडीएफ दी जाती है। इसके अलावा आपको हमारे mobile application Ravi study GK पे फ्रेंड्स पीडीएफ दी जाती है बाइलिंगुअल में, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स में आपको जो है फ्री पीडीएफ मिलेंगी हमारे एप्लीकेशन पे। और यहाँ पे आपको जो टेस्ट वाला ऑप्शन है ना ये मिलेगा फोर्टी नाइन रुपीज़ में, ठीक है। वन टाइम आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा, इससे आप वन ईयर तक जो है यहाँ पे Current Affairs का टेस्ट जो है ये लगा सकते हैं। तो फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको वन टाइम इन्वेस्ट करने रहेंगे। और इसके अलावा आपको पेड कोर्सेज मिलेंगे, यहाँ पे जीके क्विजेज मिलेगा, वीडियो कोर्सेज अपकमिंग डेज में देखने को मिलेंगे, फ्री कंटेंट काफ़ी सारा आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो इसे ज़रूर इंस्टॉल कीजिए, जिन्होंने इंस्टॉल कर लिया है ऑलरेडी वो इसे अपडेट कर लें। ई बुक्स का लिंक मिलेगा आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको ऐप का भी लिंक मिलेगा। इसके अलावा आपको कमेंट सेक्शन में भी जो है कमेंट पिन मिलता है जिसमें कि ऐप और वेबसाइट का लिंक रहता है। तो ईजिली आप हमारे वहाँ से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट को विजिट करके अपने अकॉर्डिंगली जो है अपनी पसंदीदा ई बुक्स बाई कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट सेशन में एक और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.